दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे आज मार्केट का मूवमेंट कैसा रहा, बैंक निफ्टी की एक्सपायरी थी तो क्या एक बड़ा मूव देखने को मिला या फिर मार्केट कंसोलिडेट किया। इसके अलावा कल निफ्टी की एक्सपायरी है तो क्या कल भी एक बड़ा मूवमेंट देखने को मिलेगा या फिर मार्केट कंसोलिडेट करेगा, और किन किन स्टॉक में एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, एवरी पॉइंट इन डिटेल आगे बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले बात करेंगे निफ्टी के बारे में। तो यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी में क्या हुआ था, मॉर्निंग टाइम में एक गिरावट देखने को मिली थी और उसके बाद यहाँ से वी से रिकवरी भी। ओके, थोड़ा सा आपको बोलना चाहूंगी, मैंने मॉर्निंग लाइव स्ट्रीम में क्लियरली कहा था आज मार्केट क्या हुआ था, मॉर्निंग टाइम में गैप डाउन ओपन किया था। ओके, तो प्री ओपन के बाद हमने आपको लाइव स्ट्रीम बताया था यदि क्या होगा फाइव मिनट का कैंडल, ठीक है, बियरिश फॉर्म होता है, देन इस कैंडल का हाई एसएल लगा सकते हैं और लो ब्रेक होने पे सेल साइड का ट्रेड बना सकते हैं। यदि बुलिश कैंडल फॉर्म होता तो फिर यहाँ से बाइंग होती, ठीक है। अब थोड़ा सा आपको दिखाना चाहेंगे फाइव मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये है फाइव मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट, आप देख सकते हैं क्या हुआ, एक बेरिश कैंडल फॉर्म हुआ, ओके, और यहाँ से फर्दर गिरावट देखने को मिली। लो की बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ जो लो है 19,334 का, कितना है 19,334 का, ठीक है। बीच में थोड़ा सा ऊपर नीचे, ऐसा देखो, ऐसा नहीं कि एक ही बार में ऐसा आ जाएगा नीचे, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर नीचे होके ये आया है, ठीक है। बट इसने जो लो लगा है 19,334 का, मीन्स कि गैप डाउन ओपन होने के बाद भी हंड्रेड ट्वेंटी थर्टी पॉइंट के आसपास की गिरावट इसने दिखाई है, ठीक है। तो काफी अच्छा मूव देखने को मिला था। अब बात करेंगे थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा, जहां से इसने रिकवरी दिखाया था तो यहाँ पे देख सकते हैं आवरली टाइम फ्रेम पे इसने एक पैटर्न फॉर्म किया था यहाँ पे मॉर्निंग स्टार, ठीक है। हमने बिल्कुल आपको ये भी अपडेट कर दिया था कहाँ पे, public telegram channel पे, ठीक है। और देख सकते हैं यहाँ से इसने टारगेट भी दे दिया बहुत अच्छा। तो हमेशा देखो वेट करो, जहां पे टेक्निकल समझ में आ रहा है आप वहीं पे एंटर करो, ठीक है। यहाँ पे ट्रेड समझ में आ रहा था लो, नहीं समझ में आ रहा छोड़ दो, होल डे आप वेट करो, कहीं पे कोई पैटर्न फॉर्म होता है देन एंटर करो, नहीं होता है तो बिल्कुल भी ट्रेड में एंटर नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो अब दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे कल के लिए, कल ये किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है। कल है निफ्टी की एक्सपायरी भी, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस, ये जो लेवल है क्या है, ये है इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 19,450, ओके। मीन्स कि यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ओपन होने के बाद ये सस्टेन करता है यहाँ पे इसके ऊपर, यहाँ पे क्या करेगा, ये रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिखाएगा, ठीक है। तो फिर यहाँ से क्या करेगा, 19,500 जा सकता है, ठीक है, क्योंकि ये ब्रेक होगा तो यहाँ पे जाएगा। फर्दर अपसाइड मूव कब होगा, जब 19,500 ऊपर ये सस्टेन करेगा, फिर यहां से ये 19,550 जाएगा और इसके ऊपर सस्टेन किया फिर 19,600 भी जा सकता है। 19,600 ये क्या है, ये क्रूशियल रेजिस्टेंस, ओके।
अब सेकेंड थिंग, सेकेंड थिंग क्या हो सकता है, हो सकता है मार्केट यहाँ फ्लैट ओपन हो, सस्टेन नहीं करे तो यहाँ से कि डीप लेगा कहाँ तक, 19,000, देखिए यहाँ पे 19,400 इसके आसपास में डीप लेगा। तो 19,400 से 19,450 ये जो एरिया है ना, ये एरिया ये क्या होगा, ये होगा कंप्लीट बाइंग एरिया। मीन्स कि कहीं पे भी यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे मार्केट ओपन होता है और एक बुलिश कैंडल फॉर्म करेगा, देन एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी वहां पे देखने को मिल सकती है, ठीक है। 19,400 के नीचे यदि सस्टेन किया तो फिर वहां से मार्केट नीचे जा सकता है, ठीक है। बट आप देखना वहां पे कोई रिवर्सल फॉर्म तो नहीं कर रहा है, ओके। तो कल के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो है आपका 19,450 का। यदि ब्रेक हुआ तो मार्केट ऊपर जाएगा, ब्रेक नहीं हुआ तो फिर यहाँ से फर्दर यहाँ 19,400 आ सकता है और ये ब्रेक हुआ देन नीचे भी आ सकता है, ठीक है। या दोस्तों फ्लैट ओपन, ये दोस्तों फ्लैट ओपन वाली कंडीशन थी। सेकंड हो सकता है क्या, मार्केट डायरेक्टली यहाँ पे ओपन हो जाए, यहाँ पे इस एरिया में गैप अप, या फिर डायरेक्टली यहाँ पे, ठीक है। यदि गैप डाउन ओपन होता है नियर दिस एरिया, ठीक है, नियर दिस, देन क्या होगा, या तो बुलिश कैंडल फॉर्म करेगा तो बाइंग का मौका मिलेगा, बेस फॉर्म करेगा तो फिर यहाँ से मार्केट नीचे आ सकता है। यदि यहाँ पे ओपन होता है मार्केट, ठीक है, इस एरिया में, तो क्या होगा, या तो ओपन हाई सेम करेगा या फिर बेरिश कैंडल फॉर्म करेगा। तो यहाँ से आपको 50 पॉइंट का एक डाउनसाइड टारगेट देखने को मिल सकता है, ओके। बुलिश कैंडल फॉर्म करेगा देन फर्दर यहाँ से ऊपर जा सकता है 19,000 कहाँ पे 550, ओके। तो यहाँ पे क्या होगा, गैप फॉर्म करेगा और फिर यहीं पे छोटा सा पेंसिल के साथ में बाय साइड का ट्रेड भी बना सकते हैं। ऐसे फिर देखते हैं प्री ओपनिंग के बाद क्या होता है, जो बिल्कुल आपको लाइव स्ट्रीम सेशन में बता देंगे, ठीक है। दोस्तों बात करना चाहूंगी बैंक निफ्टी के बारे में। यहाँ पे देख सकते हैं बैंक निफ्टी मॉर्निंग में भी क्या होता, ये भी 290 पॉइंट के आसपास गैप डाउन ओपन किया था। गैप डाउन ओपन होने के बाद देख सकते हैं फर्दर इसने गिरावट दिखाई, ठीक है, फर्दर। तो हमने क्लियरली आपको बताया था यदि गैप डाउन ओपन होने के बाद बेस कैंडल फॉर्म होता है तो आप वहां पे शॉर्ट सेल कर सकते हैं, क्योंकि जो 44,100 था ये ये काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, ठीक है। ये सपोर्ट टूटने का मतलब हुआ कि यहाँ से आएगा 44,000 और 44,000 ब्रेक होने का मतलब है कि फर्दर एक शार्प फॉलिंग देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये क्या था, साइकोलॉजिकल सपोर्ट एरिया, ठीक है। हुआ क्या आप देख सकते हैं, इसने इसको ब्रेक किया और फिर यहाँ पे देखेंगे तो इसने लगभग 44,000 एट, एट, दोस्तों यहाँ पे देखिएगा तो 861 के आसपास का लो लगाया, ठीक है। तो काफी अच्छा इसने मॉर्निंग टाइम में डाउनसाइड मूवमेंट दिखाया था, ठीक है। बाद में आप देखेंगे तो यहाँ पे बुलिश कैंडल फॉर्म किया था, यहाँ पे एक पैटर्न फॉर्म हुआ था, ठीक है, बट बहुत बड़ा मूव इसने नहीं दिखाया, ठीक है। तो आज मार्केट मॉर्निंग सेशन में बहुत अच्छा सेल साइड का मौका दिया था, ठीक है। बट बाई में क्या हुआ था ना, बाई में देखोगे आप तो सपोर्ट पास रिकवरी तो हुआ, बट पैटर्न बनने के बाद जो एक शार्प रिकवरी चाहिए था वो इसने नहीं दिखाया, ओके। बट कोई नहीं, चलिए बात करें कल के लिए, कल के दिन बैंक निफ्टी किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कल के लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है दोस्तों, यहाँ पे देखिएगा ये क्या है, यहाँ पे ये 44,000, ये क्या है, साइकोलॉजिकल एरिया है, ठीक है।
यहाँ पे यहाँ पे एक पैटर्न भी फॉर्म है, इसको कहते हैं bullish harami pattern. According to this इसका जो टारगेट है वो है 44,100 के पास में, ठीक है। तो यदि मार्केट कल के दिन फ्लैट ओपन होता है, ओके, यहीं पे यहीं पे फ्लैट ओपन होता है, ओपन होने के बाद यदि ये 44,000 इसको ब्रेक करेगा देन ये यहाँ से कहाँ जाएगा, 44,100 जा सकता है। तो यहाँ पे बाई का मौका ये दे सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा फ्लैट ओपन होने के बाद यदि ये कहीं पे भी आपको कहीं पे मिले, मतलब तेजी से नीचे यदि आएगा, ठीक है, कहाँ पे 43,900 पास में और सस्टेन करे, बुलिश कैंडल फॉर्म करे, तो यहाँ से एक अच्छा बाई का मौका मिलेगा। क्योंकि देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखिएगा आप लोग, ये कंफर्मेशन दे दिया है, ठीक है। तो कोई भी जो एरिया यहाँ पे, ये सारा क्या होगा, बाइंग का एरिया होगा, 43,900 तक ये बाइंग एरिया है, ठीक है। मीन्स कि उसके नीचे गया तो फिर बियरिश हो जाएगा, ओके। तो वहां तक आप बाई कर सकते हो। अपसाइड टारगेट की बात करेंगे तो forty three, forty four thousand one hundred, okay. यदि ये फोर्टी फोर वन हंड्रेड ऊपर सस्टेन किया इसके ऊपर, देन यहाँ से फिर क्या होगा, फिर ये जो गैप है ये गैप भी ये फिल कर सकता है, ओके। तो देखिए क्या होता है दोस्तों। इसके अलावा बात करना चाहूंगी कुछ स्टॉक के बारे में जो कल के दिन अच्छा मूवमेंट दिखा सकता है। तो बात करें यहाँ पे एचडीएफसी बैंक के बारे में, तो देख सकते हैं एचडीएफसी बैंक में फोर टाइम फ्रेम पे एक पैटर्न फॉर्म हुआ है, इसको कहते हैं bullish engulfing pattern. Picture perfect एक डाउन ट्रेंड है, इसको जब मिनिमाइज करेंगे तो देखेंगे आप, और भी देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिखाना चाहूंगी, देखिए पिक्चर परफेक्ट एक डाउन ट्रेंड आया है, ठीक है। और डाउन ट्रेंड के बाद यहाँ पे एक पैटर्न फॉर्म हुआ है। आपको बताना चाहूंगी आज मॉर्निंग में हमने जो फर्स्ट स्टॉक था वो था एचडीएफसी बैंक का, जो आपको बताया था कहाँ पे, public telegram channel पे, ठीक है। उस टाइम इसका रेट था लगभग 1490 के आसपास का, और वहां से आप देखेंगे तो इसने जो हाई लगाया 1535 का, ओके। तो यहाँ पे फर्दर कल भी एक अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है। ये देखिएगा यहाँ पे तो क्या है, पैटर्न के साथ साथ में रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट भी देखने को मिल सकता है। तो काफी अच्छा ट्रेड कल के लिए ये हो सकता है, ठीक है। यदि यहाँ पे इस कैंडल का दोस्तों हाई ब्रेक होता है, हाई की बात करेंगे तो 1535 का, ठीक है। यदि ये हाई ब्रेक होता है तो यहाँ से ये क्या करेगा, 1570 से 1580 का हाई दिखा सकता है, ओके। तो यहाँ पे आप बाय ऑन डिप की स्ट्रेटजी यूज कर सकते हैं। एसएल की बात करें तो बिल्कुल इस कैंडल का लो आप यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, एक तो आपका कैंडलस्टिक पैटर्न और साथ में रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दोनों देखने को मिल सकता है, बट आफ्टर कंफर्मेशन, ठीक है। बाय करना है जब हाई ब्रेक हो जाएगा then okay, without confirmation no trade, okay. दोस्तों आप लोगों को बोलना चाहूंगी, आप लोग क्या करेंगे, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि लाइव मार्केट अपडेट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं आज हमने लाइव मार्केट में स्टॉक बताया था आपको। देखिए यहाँ पे निफ्टी, ठीक है, सबसे पहले निफ्टी की बात करेंगे। यहाँ देखिए बैंक निफ्टी, ओके, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं टीसीएस, टीसीएस काफी अच्छा मूवमेंट इसने दिखाया। देखो होल डे, होल डे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में ये मिलता है, कोई भी बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। होल डे आपको ये देखने को मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा है, Nivesh Academy, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसके थ्रू ज्वाइन होना है, क्योंकि इस नाम से फेक चैनल भी है। देख सकते हैं इन्फोसिस, दोस्तों काफी अच्छा मूव दिया इन्फोसिस ने। 1426 पे हमने आपको बताया था, इसने 1445 का हाई लगाया। एक बात और बोलना चाहूंगी आप लोगों से, आप लोगों को लगता है कि सिर्फ इंडेक्स में पैसे बनते हैं, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। आप लोग सबसे हार्ड सेक्शन को ही चूज किए ट्रेडिंग के लिए, इसलिए, इसलिए आप लोगों को नुकसान होता है। स्टॉक में भी पैसे बनते हैं, ठीक है, वहां पे प्राइस सेक्शन होना चाहिए, वहां भी पैसे बनते हैं। यहाँ देखिएगा इन्फोसिस, ठीक है। इसके अलावा देखिए गोल्ड का हमने भेजा था चार्ट एक, यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक मॉर्निंग टाइम में था, ठीक है, यहाँ पे से ऐसा हिट हुआ था। यहाँ देखिए लाल पैथ लैब, ओके, इस, इसमें भी गिरावट देखने को थी। आप रेट देख सकते हैं 2498 का है और इसने जो लो लगाया लगभग twenty four, twenty four, twenty eight के आसपास का लो लगाया था, तो काफी अच्छा डाउन साइड यहाँ पे देखने को मिला था। देखिए 953 में, 952 में H D F C bank first pick था। अच्छा, H D F C bank और एक था आयशर मोटर, ठीक है। देखो कितने स्टॉक का नाम बोल रहे हैं और सारा स्टॉक हमने आपको बताया था, ठीक है। यहाँ देखिए एक्सिस बैंक, सबसे अच्छा ये स्टॉक था एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक का लो का बात करेंगे तो आज 990 का इसने लो लगाया। अब सोचिए हमने आपको 1020 पर आप देख सकते हैं चार्ट, ऐसा नहीं कि मार्केट मूवमेंट हो गया फिर आपको यहाँ पे आके भाषण मार रहे हैं, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं 1020 का ये है और इसने 990 का लो लगाया, ठीक है। तो और भी देख सकते हैं 929, 920 सारा अपडेट यहाँ देखिए, ठीक है, देख सकते हैं। और ये देखिए एक मेरे स्टूडेंट है जिन्होंने आज देखेंगे आप तो देखिए ये प्रॉफिट 29,244 का है, उनतीस हजार दो सौ चौवालीस रुपए का प्रॉफिट है और ये स्टूडेंट का है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ आप देख सकते हैं ये लाइव स्ट्रीम में भी ज्वाइन करते हो, मेरे स्टूडेंट भी है, ठीक है, मेरे स्टूडेंट है, ये क्लास ले चुके हैं, 1 ईयर हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा तो पैसे कमा रहे हैं, ठीक है, जो सीखे वो पैसे कमाएंगे। यहाँ देखिएगा आयशर मोटर है, टीसीएस ओपन लो सेम था, फिर ब्रेक हुआ, बाद ऊपर गया। देखिए 916, 918, 919, 921 होल डे आपको ये देखने को मिलता है। तो बिल्कुल आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई प्रीमियम चैनल नहीं है, कोई पैसे नहीं लेते हैं, यहाँ पे आपको सीखने को मिलता है, ठीक है, आपको ही फायदा करेगा, तो आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आशा करते हैं आज की वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा। दोस्तों यहाँ पे जो भी बताते हैं कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, मेरा एनालिसिस है, मुझे जैसा लगता है वैसा आप लोगों को बताते हैं। आपको ट्रेड करना होगा खुद के एनालिसिस के अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिएगा। कल फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। दूसरी बात, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर किया कीजिए, क्योंकि आपका सपोर्ट चाहिए हमें, ठीक है। तो चलिए कल फिर मिलते हैं, बाय बाय।